हे गाइस, देखो इस वीडियो में Rakesh Jhunjhunwala एक साइड, एच डी एफ सी एक साइड, दोनों में से कोई छोटा नहीं है। ना ही Rakesh Jhunjhunwala छोटा इंसान है, छोटा का मतलब नॉलेज से, पैसे से नहीं बोल रहा हूँ मैं आपको, ठीक है, नॉलेज से। ना ही Rakesh Jhunjhunwala छोटा और ना ही एच डी एफ सी छोटा। भाई दोनों में ऐसी क्या बात हो गई जो दोनों एक दूसरे के ऊपर मतलब कॉन्ट्रेरी बोलते हैं ना, मतलब एकदम अपोजिट, एक दूसरे के खिलाफ। आप देखते हैं कि दोनों में से कौन जीतता है और ये भी देखते हैं कि दोनों में से कौन हारता है, और ये भी देखना होगा। अब तो देखते हैं, अब क्या बोलना चाहता हूँ आप लोगों को समझिएगा। और ये चीज़ मैंने भी अभी अभी देखा है, अभी अभी देखा मैंने आपको, ठीक है, पाँच घंटे पहले ये खबर आई है। देखो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि H D F C security ने क्या बोला, H D F C security see ninety percent upside. भाई देखो अगर दस बीस परसेंट पचास परसेंट माना जा सकता है, लेकिन नाइन्टी परसेंट का मतलब आप समझ लो कि पूरी पूरी आप बात बोल दो कि पैसा डबल, आराम से आपका पैसा डबल हो जाएगा एच डी एफ सी के हिसाब से नाइन्टी परसेंट। और in this stock that Rakesh Jhunjhunwala sold, मतलब जिस स्टॉक जो कंपनी Rakesh Jhunjhunwala के पास था उन्होंने अब बेच दिया, वो स्टॉक आपको 90% का रिटर्न निकाल के देने वाला है। और ये एच डी एफ सी बोल रहा है, जब प्रॉफिट निकाल के देने ही वाला था तो Rakesh Jhunjhunwala ने बेचा क्यों? अब लोग बोलेंगे कि भाई Rakesh Jhunjhunwala लंबे समय के लिए काम करते हैं, तो मैं आपको बता दूं ये जो एच डी एफ सी ने बोला है ये भी एक साल के लिए बोला गया। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, 90% या 100% का रिटर्न कोई छोटा रिटर्न नहीं होता। हाँ, 10, 20 या 30% का रिटर्न वो बात की बात होती है, तब बेच सकते हैं स्टॉक को, चलेगा। कौन सा स्टॉक है मैंने भी नहीं देखा, मैं आपके सामने देखना चाहता हूँ। आप देखते हैं ये दोनों में से कौन सही होता है। भाई ये है आ, स्टॉक का नाम यहाँ पर ही दिया गया होगा कहीं पर, तो मैंने हाँ एनसीसी लिमिटेड देख सकते हो। इनके पास ऑलरेडी बहुत बहुत ज़्यादा मतलब बहुत भारी मात्रा में एनसीसी इन्होंने खरीद रखा है और इन्होंने सबसे ज़्यादा माल और मतलब केवल एनसीसी का ही स्टॉक इन्होंने बेचा है अभी रिसेंट में। मतलब स्टेक देख लीजिए कितना है, the big bull had a 12.8 percent, यहाँ देख सकते हो 12-13 परसेंट स्टेक बहुत बड़ी चीज़ होती है। और इन्होंने यहाँ देख सकते हो however he sold about 0.4 percent, इसको परसेंटेज में निकाला जाता है, देखोगे तो लाखों शेयर मतलब कुछ बेच रहे हैं, ये भी बोल सकते हैं कि धीरे धीरे बेच रहे हैं, ये सारी चीज़ आपको क्वांटिटी वाइज भी बताई जा रही है। और यही बोल रहा है सामने से, यहाँ पर देख सकते हो H D F C security C A ninety point three one percent यहाँ देख सकते हो, मतलब इतना ज़्यादा जो है इनमें आपको ये देखने को मिलता है, तेज़ी देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर जो करंट प्राइस चल रहा है वो 56.75 में चल रहा है, 56.75 का दिया जा रहा है। टारगेट प्राइस जो आपको दिया जा रहा है 108 रुपीज़ का आपको दिया जा रहा है, देख सकते हो एनसीसी में आपको 108 रुपीज़ का टारगेट दिया जा रहा है। यहाँ पर ये बता रहा है कंपनी, इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है कि एनसीसी लिमिटेड ये जो कंपनी है वो क्या-क्या काम करती है वो बताया जा रहा है। जैसे कि एक कंस्ट्रक्शन के लिए काम करती है, जैसे रोड हो गया, वाटर सप्लाई हो गया, बिल्डिंग हो गया, इन्वायरमेंट प्रोजेक्ट हो गया, माइनिंग हो गया, पावर हो गया, ट्रांसमिशन हो गया, और भी बहुत बहुत सारी चीज़ें हैं, रेलवे वगैरह से भी रिलेटेड आपको देखने को मिल जाएगा। ये सारे हैं कंपनी के पास। मैं आपको बता दूँ काफ़ी अच्छा मतलब ऑर्डर बुक भी है, मतलब तीस चालीस हज़ार करोड़ का तो ऑर्डर भी है इनके पास।
लेकिन मैं आपको बोलूँगा स्टिल एनसीसी में काफ़ी बड़ा स्टेक है Rakesh Jhunjhunwala का, और ये Rakesh Jhunjhunwala आज से नहीं मतलब बहुत पुराने ज़माने से ये स्टॉक को खरीद रहे हैं और कई बार इनके बारे में तो इंटरव्यू में जिक्र भी कर चुके हैं। हालांकि मैं आपको बता दूँ 2020 में जब बाजार गिर रहा था तो मार्च थर्टी को इन्होंने ये लगभग जो सोलह रुपये में भी खरीदा था, मतलब सौ रुपये का स्टॉक था और मेरे आंखों के सामने ये स्टॉक गिरते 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 मतलब क्या ही बताऊं। और मैंने वहाँ पर वीडियो बनाया था, चार बार Rakesh Jhunjhunwala ने इस कंपनी को खरीदा था, चार बार। और अभी देख सकते हो जितना नीचे मिल रहा है ना, ऑल टाइम लो पे है, ऑल टाइम लो पे आपको देखने को मिला। ये देखिए गजब की गिरावट आपको देखने को मिल रही है यहाँ पर, है कि नहीं है? देखो ऑल टाइम लो कैसे पता चलेगा, यहाँ देख सकते हो, यहाँ से रिकवरी लिया था स्टॉक, यहाँ से भी, यहाँ भी देख सकते हो और यहाँ से भी। और यहाँ पर तो प्रमोटर्स ने खुद भी हिस्सेदारी खरीद ली है भाई, प्रमोटर्स ने खुद ही हिस्सेदारी खरीद ली है इनके पास। हो सकता है देखो पिछले क्वार्टर का जो रिजल्ट ना बहुत ख़राब था, पूछो क्यों, क्यों ख़राब था, कि कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड कंपनी काम करती है, इस वजह से कभी पेमेंट आने में लेट हो जाता है, कभी खुद के पैकेट से पैसे देना पड़ जाता है, कभी लोन लेना पड़ जाता है, मतलब यही प्रॉब्लम हो जाता है। अभी देखिएगा मार्च और दिसंबर में जो फ़र्क देखने को मिलेगा ना, आप चौंक जाओगे। यहाँ पर देखिएगा सेल्स में देखिएगा तो 3000 करोड़ था, three thousand four hundred seventy seven मतलब 3500 करोड़ भी मान सकते हो, 500 करोड़ का डिफरेंस था। नीचे में अभी देखोगे तो नेट प्रॉफिट में कितना डिफरेंस देखने को मिला, आप देखिए नेट प्रॉफिट में यहाँ देख सकते हो 76 करोड़ से चला गया 242 करोड़, कितना ज़्यादा हो गया, केवल 500 करोड़ का डिफरेंस था और देख सकते हो नेट प्रॉफिट कितना जंप हो गया। तो ये देख रहे हो यहाँ से 50 से यहाँ देख सकते हो कितना, मतलब प्रॉफिट डबल से भी ज़्यादा हो जाता है। तो ये कंस्ट्रक्शन वाली कंपनी है, टाइम लगेगा। हालांकि यहाँ पर प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी बढ़ाई है और क्या गजब मैं आपको बताऊंगा, अभी अभी यहाँ पर जो प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी बढ़ाई है, जहाँ पर प्रमोटर्स के पास पहले 19%, यहाँ देख सकते हो 19% था, आज तक पहली बार प्रमोटर्स ने हिस्सेदारी बढ़ाई है, 21 किया उन्होंने, ठीक है। बाकी फॉरेन वाले ने थोड़ा माल बेचा है, डोमेस्टिक वालों ने खरीदा और बाकी माल पब्लिक के पास है, देख सकते हो। अब कंपनी के बारे में मैं आपको बता दूं कि 3500 करोड़ का Market कैप है, इस हिसाब से कंपनी हमें अच्छा रिटर्न दे सकती है। ऑलमोस्ट आपका पैसा डबल तो कर ही सकता है आराम से। इसके ऊपर मैंने कभी वीडियो भी बनाया था, Rakesh Jhunjhunwala ने बेचा है लेकिन ज़्यादा नहीं बेचा है, हमें ये भी ध्यान देना चाहिए। एक चीज़ और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आप एनसीसी जैसे स्टॉक से मतलब लंबे समय में पैसा कमाना चाहते हैं, मतलब पाँच साल दस साल बीस साल, तो मैं आपको बोलूँगा नहीं, ऐसे स्टॉक से हमें दूर रहना चाहिए फिर, ठीक है, ऐसे स्टॉक से हमें दूर रहना चाहिए। हाँ, कभी बड़ा अपॉर्चुनिटी मिल गया, कभी ज़्यादा गिरावट में स्टॉक मिल गया, कई काफ़ी बड़ा मतलब, अ, मौका आपको मिल गया, तो मैं आपको खुद ही बोलूँगा कि हाँ खरीद सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कोई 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 टेंशन वाली बात नहीं है, आराम से। ये पचास रुपये का शेयर है, फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का, हंड्रेड रुपीज़ आराम से पैसा डबल, तो इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। फिर उसके बाद आप चाहें तो और आग-, आ, आने वाले दिनों में फिर और लंबा कंसोलिडेट करेगा, टाइम लगेगा, फिर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी, तो ये सारी चीज़ें चलती रहेगी। और ये तो Rakesh Jhunjhunwala ने इस क्वार्टर में बेचा है, देखना पड़ेगा कि क्या अगले क्वार्टर में भी कुछ बेचते हैं या फिर खरीदते हैं। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।